Okay, so hello friends, welcome back to our channel. एक और नए धमाकेदार वीडियो के अंदर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम सभी पढ़ने वाले हैं क्लास 11th chemistry का एक बहुत ही बेशुमार इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है फजान रूल। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर कई सारे क्वेश्चन ऐसे बनते हैं बेटा कि कौन किसमें सॉल्युबल होगा, सॉल्युबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन आते हैं, बहुत सारी चीजें हैं। तो आज का जो क्वेश्चन है उसके लिए वो आपसे पूछ रहा है कि भैया इनमें से कौन सा क्लोरोफॉर्म के अंदर सॉल्युबल होगा। क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म समझते हो ना, C S C L three. तो इसके अंदर सॉल्युबिलिटी हमें बतानी किसकी, एन ए सी एल की, एन ए बी आर की बताओ, एन ए मतलब एक ऑर्डर बता दो मुझे, एन ए आई और कौन होता है फिर कल बाहर आई एन ए एफ। इनमें एक ऑर्डर बता दो कि कौन सबसे ज्यादा, मतलब एक सॉल्युबिलिटी का ऑर्डर बता दो इन क्लोरोफॉर्म। ऐसे क्वेश्चन बेटा कैसे करेंगे जल्दी से देखते हैं आज के इस वीडियो में। देखो यार, ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले आपको fajans rule पता होना चाहिए। फजान रूल क्या बताता है? Fajans rule percentage of covalent character in the compound या इन द बॉन्ड की बात ही करता है कि इसके हिसाब से जितना छोटा कैटायन होगा, जितना छोटा कैटायन होगा, कैटायन मतलब आप सभी समझ रहे होंगे पॉजिटिव चार्ज, कैटायन मतलब पॉजिटिव चार्ज, उतना ज्यादा क्या होगा, कोवेलेंट कैरेक्टर होगा, कोवेलेंट कैरेक्टर। अब भाई कोई एक बॉन्ड होगा तो बॉन्ड किसके बीच में बनेगा, प्लस और माइनस के बीच में, अपोजिट अट्रैक्ट। तो बॉन्ड के बीच में जब ये बॉन्ड बन रहा है तो एक कोई कैटायन होगा, एक कोई एनायन होगा। तो कैटायन के लिए जो आपको बताई गई चीजें वो ये है कि जितना उसका साइज छोटा हो, जितना कैटायन का साइज छोटा हो उतना ज्यादा कोवेलेंट नेचर आएगा, ठीक है सर। उसके बाद जितना बड़ा क्या हो, एनायन हो, एनायन मतलब कि नेगेटिव चार्ज स्पीसीज, उतना ज्यादा कोवेलेंट कैरेक्टर होगा। मतलब आपसे कभी कुछ पूछे तुमसे कोवेलेंट कैरेक्टर किसमें ज्यादा है किसमें कम है, तो आपको ये समझ लगाना है। पर हमसे तो सर ये पूछा था सॉल्युबिलिटी का ऑर्डर क्या है, ये तो कोवेलेंट कैरेक्टर की बात ही नहीं है। आप सभी को पता होगा लाइक डिसॉल्व्स लाइक, जो चीज जैसे है उसी के अंदर घुलना चाहती है, जैसे पानी के अंदर शराब घुल जाएगी, इस टाइप से चीजें। और कुछ कुछ सॉलिड जो एकदम ही एक्सट्रीमली है वो नहीं घुलेंगे, जैसे आयरन वगैरह, पर बर्फ को डालोगे वो भी घुल जाती है। पर एक बेसिक फंडामेंटल निकाला गया कि भाई लाइक डिसॉल्व लाइक, मतलब लाइक चीजों के अंदर लाइक चीज डिसॉल्व हो जाती है। क्योंकि हमारा ये जो क्लोरोफॉर्म है ये खुद एक कोवेलेंट कंपाउंड है। कैसा कंपाउंड है? कोवेलेंट कंपाउंड है। तो इसके अंदर जो ज्यादा कोवेलेंट होगा वो जल्दी घुल जाएगा, ये हम दिमाग लगा रहे हैं। और ज्यादा कोवेलेंसी हम कैसे देखेंगे, इस फंडे से देखेंगे कि जितना छोटा कैटायन जितना बड़ा एनायन। अब इन सभी में देखो तो हमारा हर एक क्वेश्चन में क्या चीज कॉमन है, Na। हालांकि क्वेश्चन आपको ऐसे ही पूछे जाएंगे, अगर इनकेस आता है तो आपको थोड़ा पीरियोडिक टेबल का ऑर्डर पता होना चाहिए, कौन ऊपर होता है कौन नीचे, ताकि आप नंबर ऑफ सेल साइज वगैरह वगैरह पता है ना, पीरियड्स में साइज कैसे बढ़ता है और हमारा ग्रुप्स के अंदर साइज कैसे इंक्रीज या डिक्रीज होता है। अगर नहीं पता तो हम उसको सेपरेट वीडियो में कवर अप कर लेंगे, साइज का एक प्रॉपर वीडियो लाके, ठीक है। इनऑर्गेनिक में साइज का बहुत जरूरी है, आपको पता होना चाहिए। खैर, तो अपना NaCl, NaBr, इन सभी में क्या चीज कॉमन है, Na। यानी हमें कैटायन को तो देखना ही नहीं चाहिए क्योंकि उसका साइज तो फिक्स है, उससे हमें पता ही नहीं चलेगा किसमें ज्यादा कोवेलेंट कैरेक्टर है। क्यों? क्योंकि सभी में है वो प्रेजेंट।
तो हमें देखना चाहिए एनायन को बेटा, और इसके अंदर एनायन है Cl, इसके अंदर है Br, इसके अंदर है आयोडीन और इसके अंदर है फ्लोरीन। तो भैया एनायन के लिए क्या चीज बोला है, जितना बड़ा एनायन होगा उतना ज्यादा कोवेलेंट कैरेक्टर होगा, और जितना ज्यादा कोवेलेंट कैरेक्टर होगा उतना ज्यादा उसकी सॉल्युबिलिटी इन द क्लोरोफॉर्म होगी, क्योंकि क्लोरोफॉर्म भी कोवेलेंट है। फंडामेंटल समझ आया ना तुम्हें कैसे करना है। तो भैया सबसे बड़ा एनायन कौन होगा, आयोडीन माइनस, फिर, फिर सर होगा ब्रोमीन माइनस, फिर क्लोरीन माइनस, फिर फ्लोरीन माइनस। तो ऑर्डर लगा लो इसी तरीके से, यहाँ पे एन ए एन ए जोड़ देना, एन ए प्लस, समझ रहे हो ना, चार्ज मत लिखना। इस तरीके से कुछ ऑर्डर आ जाने वाला है बच्चों। इस तरीके के क्वेश्चन बड़े ही इंपॉर्टेंट मिल जाते हैं। अच्छा, ये जो चीज मैंने लिखी है ना, ये किसके लिए लिखी है, कोवेलेंट कैरेक्टर के लिए। तो अगर कोई आयनिक कैरेक्टर, आयनिक कंपाउंड पूछ ले तो आयनिक में आयनिक सॉल्युबल होगा, तो आयनिक कैरेक्टर जस्ट इसका उल्टा होगा, मतलब जितना छोटा कैटायन होगा उतना ज्यादा कोवेलेंट है, तो जितना बड़ा कैटायन होगा, कैटायन मतलब पॉजिटिव चार्ज, उतना ज्यादा आयोनिक नेचर होगा उसमें, आयोनिक नेचर। समझो बात को, ये वैसे फोर्स ऑफ पोलराइजेशन से संबंधित चीजें हैं, इसको पोलराइजेशन वगैरह बोलते हैं, पर ये कंसेप्ट हम अभी नहीं डिटेल में एक्सप्लेन कर रहे हैं, बस आपको एक फिक्स ऑर्डर बता रहे हैं किस तरीके से हमें क्या चीज देखनी है। तो आपको क्या देखना है, small size of cation, big size of anion, more covalent character, बस इतना याद रखो। ऑल्दो और भी चीजें हैं, रिक्वायरमेंट्स हैं कई सारी कोवेलेंसी के लिए, पर अभी के लिए हम इतना ही याद करके चलते हैं और इससे हमारे क्वेश्चन बन जाते हैं। ठीक है, सो आशा करता हूँ ये आपको कंसेप्ट समझ आया होगा क्या है fajans rule, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसको याद रखना बिकॉज नेक्स्ट वीडियो में फिर से कहीं ना कहीं काम देगा। ठीक है, thank you so much for watching.